नमस्कार दोस्तों, मैं प्रकाश बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने channel target with AJAY SIR में। दोस्तों, आप लोग के बहुत सारे कमेंट आ रहे थे कि सर पहले सीटेट की परीक्षा होगी या पहले UP aided junior high school की परीक्षा होगी। तो इस संबंध में मैंने सोचा कि एक वीडियो आपके लिए बना देता हूं। और बहुत सारे लोग ये कमेंट कर रहे हैं कि सर सीटेट की परीक्षा क्या अगस्त में हो सकती है। तो सीटेट की परीक्षा को लेकर मैंने आपको डेट एक बता दी है और मैंने कुछ मॉडिफाई किया है, ठीक है, मैंने उसमें कुछ मॉडिफाई किया है, उसको भी मैं इसमें डिस्कस करूंगा कि सीटेट की परीक्षा कब हो सकती है। सब कुछ आपको डिटेल में दिखाऊंगा, प्रूफ दिखाऊंगा और ये भी बताऊंगा कि पहले सीटेट की परीक्षा होगी या पहले UP aided junior high school की नोटिफिकेशन आएगी, ठीक है। सब कुछ मैं इस वीडियो में बताऊंगा। तो आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे चैनल पर पहली बार विजिट किया हुआ है या आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। और चार से पाँच मिनट का ये वीडियो होगा, तो सभी से रिक्वेस्ट है आप लोग वीडियो को अंत तक देखें और अंत में अगर वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों में अधिक से अधिक शेयर करें, ठीक है। फिर चलते हैं, देखते हैं क्या अपडेट आपके लिए आ रही है जो महत्वपूर्ण हो सकता है। और जो दोस्त, जो भाई बहन शिक्षक बनना चाहते हैं वो इस वीडियो को ज़रूर देखें, ठीक है। तो बता देता हूँ मैं, जैसा कि आप इस वीडियो में देख सकते हैं, ठीक है, एक नोटिस जारी किया गया है सीबीएसई के द्वारा, ठीक है, central board of secondary education के द्वारा सीटेट के संबंध में एक नोटिस जारी किया गया है, और जिसमें पहले भी आपको बताया जा चुका है कि आपकी जो परीक्षा होगी वो पाँच जुलाई को स्थगित कर दी गई है और उसी के संबंध में ये नोटिस जारी किया गया है। और आज है छः जुलाई और कल, कल पाँच जुलाई को ये नोटिस जारी किया गया था। तो देख लेते हैं इस नोटिस में क्या दिया गया है। जैसे पहले अधिसूचित किया गया है, दिनांक पाँच सात दो हज़ार बीस को आयोजित होने वाली केंद्रीय अध्यापक शिक्षा पात्रता परीक्षा यानी CTET जुलाई 2020 का चौदहवां संस्करण स्थगित कर दिया गया है और परीक्षाओं के संचालन के लिए स्थिति और अनुकूल होने पर परीक्षा की अगली तिथि सूचित की जाएगी। CTET जुलाई 2020 के लिए पंजीकृत सभी अभ्यर्थियों को एतद् द्वारा सूचित किया जाता है कि अद्यतन जानकारी के लिए वे नियमित रूप से CTET website W W W dot C T E T dot N I C dot in को देखें, ठीक है। ये अधिसूचना जारी किया गया निदेशक CTET एवं सचिव सीबीएसई, ठीक है। और आगे मैं आपको कुछ जानकारी दे देता हूँ। जैसा कि पहले मैं आपको बता चुका हूँ कि जो नीट और जेई की परीक्षाएं थी वो भी अगस्त में, नीट, जेई मेन और जेई एडवांस की परीक्षा भी किस में थी, तो जुलाई में थी। और इसको आगे बढ़ाकर पोस्टपोन करके कब कर दिया गया, सितंबर में कर दिया गया है। और आपकी CTET की परीक्षा भी थी जुलाई को, तो ये संभावित डेट जो हो सकती थी सितंबर में हो सकती थी, लेकिन सितंबर में कोई भी डेट नज़र नहीं आ रही है जिस डेट को परीक्षा कराई जा सके। जैसा कि आप देख सकते हैं इस वीडियो में, ठीक है, जेई मेन परीक्षा एक से छः सितंबर को थी, है, ठीक है। जबकि जेई एडवांस की परीक्षा 27 सितंबर को है और नीट की परीक्षा 13 सितंबर को है, ठीक है। और 20 सितंबर को जो एक और बीच में संडे पड़ रहा है, उस डेट को परीक्षा है यूपी एस डबल ई की परीक्षा है। तो सितंबर में कोई भी डेट नज़र नहीं आ रही है कि जिसमें जिस डेट को परीक्षा CTET की हो सकती है। तो कुछ दोस्त कह रहे थे सर अगस्त में भी तो परीक्षा हो सकती है, कुछ बहनें कह रही है सर अगस्त के लास्ट में परीक्षा हो सकती है, अगस्त में शुरू में तो कोई भी चांस है नहीं। तो अगस्त में भी कुछ उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग द्वारा डेट दिया गया है, मैं आपको वो भी दिखा देता हूँ, ठीक है। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग द्वारा ये जो जारी किया गया विज्ञप्ति, इसमें आप लोग देख सकते हैं। पहली परीक्षा इसकी अगस्त में जो है खंड शिक्षा अधिकारी यानी बीओ की परीक्षा है, ठीक है। बीओ की परीक्षा है 16 अगस्त को, और 23 अगस्त को परीक्षा किसकी है, तो कंप्यूटर सहायक उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की परीक्षा है, ठीक है। जो पहले प्रस्तावित थी कब, फरवरी में प्रस्तावित थी ये परीक्षा, अब ये अगस्त में परीक्षा प्रस्तावित हो गई है बीओ की। तो जैसा कि आप देख सकते हैं अगस्त के शुरू में तो ये परीक्षा हो नहीं सकती और अगस्त लास्ट में ये दो डेट पे परीक्षाएं पड़ी हुई है, और मुझे ऐसा लग रहा है कि ये भी परीक्षा पोस्टपोन कर दी जाएगी और इस परीक्षा को भी सितंबर के महीने में तो पॉसिबल नहीं है, अक्टूबर में कराया जा सकता है। और अक्टूबर में डेट कई सारी खाली है। और कुछ दोस्त कह रहे थे सर 4 या 11 अक्टूबर को मैंने जो डेट बताया था क्या उस डेट को परीक्षा हो सकती है? तो यह भी मैं आपको बता दूं कि जो 4 अक्टूबर को परीक्षा है वो 4 अक्टूबर को यूपी सॉरी यूपीएससी की परीक्षा है, ठीक है। संघ लोक सेवा आयोग की परीक्षा है प्री की 4 अक्टूबर को, और 11 अक्टूबर को यूपी पीसीएस की परीक्षा है, ठीक है। आप लोग देख लें यहाँ पे यूपी पीसीएस की 4 अक्टूबर को आपकी परीक्षा यूपीएससी की, ठीक है, यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन यानी संघ लोक सेवा आयोग की परीक्षा है आईएएस प्री की, और 11 अक्टूबर को पीसीएस की प्री की परीक्षा है उत्तर प्रदेश की। तो उत्तर प्रदेश की परीक्षा हो, क्योंकि उत्तर प्रदेश की परीक्षा में कोई भी परीक्षा, बड़ी परीक्षा में लाखों की संख्या में परीक्षार्थी होते हैं, तो एक दिन में उत्तर प्रदेश में दो परीक्षाएं आयोजित नहीं कराई जा सकती। तो जैसा कि आपको देखने को मिला है अगस्त में भी बड़ी परीक्षाएं हैं, तो इस डेट को परीक्षा कराना CTET का संभव है नहीं, अगस्त के शुरू में हो नहीं सकता, लास्ट में परीक्षा ही है। और अक्टूबर में भी, सितंबर में सारी डेट भरी हुई है परीक्षा से, और अक्टूबर में आपको परीक्षा देखने को मिल रही है। तो फिर ये सवाल उठता है कि परीक्षा सी टी की, CTET की कब होगी? तो मुझे जैसा लग रहा है अक्टूबर के लास्ट में CTET की परीक्षा हो सकती है। इसके पहले कोई भी संभावित तिथि ऐसी नहीं है जिस डेट को परीक्षा कराना संभव हो, ठीक है। तो आप लोग सभी लोग तैयारियां कर लें। और जैसा कि कुछ लोग जूनियर के जूनियर के बारे में बात कर रहे थे कि सर क्या जूनियर जो एडेड हाई स्कूल की परीक्षा है उसमें हम अप्लाई कर सकते हैं, अदर स्टेट वाले अप्लाई कर सकते हैं, कब नोटिफिकेशन आएगा, इस संबंध में मैं आपको कुछ बता देता हूँ। ठीक है, जैसा कि आपको पता है कि तैंतालीस सौ सीटों पर आपकी वैकेंसी होने वाली है। ठीक है, जिसमें प्राथमिक शिक्षक के पद होंगे, कुछ प्रधानाचार्य के भी पद होंगे। तो तैंतालीस सौ सीटों पर आपकी परीक्षा होने वाली है। अदर स्टेट वाले इसमें वैलिड हैं और ये कहा जा रहा है कि अगस्त में इसका नोटिफिकेशन आ जाएगा, लेकिन उत्तर प्रदेश से उत्तर प्रदेश में कुछ भी हो सकता है। तो आपको ये लेके चलना है, जैसे सुनने में तो आ रहा है कि अगस्त में नोटिफिकेशन आएगा, बट मुझे ऐसा कहीं भी प्रतीत नहीं हो रहा है दिखता हुआ कि अगस्त में नोटिफिकेशन आएगा। तो आप बेहिचक तैयारी करते रहें, क्योंकि कोई भी शिक्षक भर्ती परीक्षा, कोई भी, ठीक है, कोई भी शिक्षक भर्ती परीक्षा सुपर टेट हो जूनियर का, या टीजीटी हो, पीजीटी हो, ठीक है, या आपका डी ट्रिपल एस बी हो या के बी एस हो, ठीक है, कोई भी शिक्षक भर्ती परीक्षा सी टी ई टी के पहले होना संभव नहीं है। ठीक है, क्योंकि स्टेट लेवल का जो टी टी होता है उत्तर प्रदेश का, वो नवंबर दिसंबर में कहीं ना कहीं आयोजित कराया जाता है। तो स्टेट लेवल की परीक्षा अभी तो हो नहीं सकती, टी टी की परीक्षा अभी पॉसिबल है नहीं। और जो हमारे दोस्त, जो भाई बहन जो अभी बीएड या बीटीसी लास्ट ईयर में है या उनका सेमेस्टर फाइनल होने वाला है, उनके लिए भी एक मौका दिया जाना चाहिए। इस वजह से सीटीटी परीक्षा होने के बाद ही कोई भी वैकेंसी निकाली जाएगी। तो आप बेहिचक रहें, तैयारी करते रहें, बिल्कुल भी निश्चिंत रहें। ठीक है, कोई भी परीक्षा अगर शिक्षक भर्ती होती है तो सीटीटी के बाद ही आयोजित की जाएगी। ठीक है, तो नोटिफिकेशन इसका देखते हैं कब आता है। कोई अभी उम्मीद नहीं है, तैंतालीस सौ तैंतालीस सौ पदों पे वैकेंसी होने वाली है और अदर स्टेट वाले भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। केबीएस की परीक्षा की भी बात थोड़ा सा कर लेते हैं। केबीएस परीक्षा भी आप लोग जानते हैं कि आने काफ़ी टाइम से ऐसा चल रहा है कि केबीएस की वैकेंसी आएगी आएगी पाँच हज़ार पदों पे, लेकिन अब तक कुछ भी ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं आया है। तो भी सीटीटी के बाद ही केबीएस की भी परीक्षा होगी। तो आप लोग निश्चिंत रहें और तैयारी करते रहें, पढ़ाई करते रहें। अक्टूबर में तो परीक्षा हो ही जाना है। अगर अक्टूबर में ये परीक्षा हो जाती है, ठीक है, तो ये आप लेके चलिए कि दोबारा से दिसंबर में परीक्षा नहीं होगी, क्योंकि दो महीने का टाइम मिलेगा और दो महीने में दोबारा से सीटीटी की परीक्षा करा पाना पॉसिबल नहीं है। ठीक है, तो अगर अक्टूबर में आपको एक मौका मिल रहा है, दोबारा से आपको कोई मौका नहीं मिलेगा, तो आप लोग अच्छे से तैयारी करें। जिन लोगों की तैयारी अच्छी है वो बहुत अच्छी बात है, वो लोग थोड़ा सा और मेहनत करें ताकि और अच्छे से तैयारी कर सकें। और जिन लोगों की तैयारी नहीं हुई है उन लोगों के पास टाइम है, मौका है, ठीक है, सफिशिएंट टाइम आपको दिया गया है, क्योंकि सी टी टी तैयारी के लिए सिक्सटी दिन काफ़ी होता है, तो आप लोग तैयारी कर सकते हैं आराम से। ठीक है, क्योंकि अब दोबारा से परीक्षा जो होगी वो जुलाई में ही होगी।
ठीक है, तो इन सबको देखते हुए मैं सोचा कि एक वीडियो आपके लिए बना दूं ताकि आप निश्चिंत हो जाए। काफ़ी लोगों के कमेंट आ रहे थे। ठीक है, अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, ठीक है, और दोस्तों में अधिक से अधिक शेयर करें। और जो दोस्त चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि सबसे पहले आपको हमारा वीडियो मिल सके। ठीक है, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना और अपनों का ख्याल रखें। जय हिंद, जय Bharat, good day and good luck, bye bye.